टाइगर वर्सेस ब्लैक पैंथर आखिर दोनों में से किसकी जीत होगी टाइगर और ब्लैक पैंथर दोनों ही टॉप लेवल के शिकारी माने जाते हैं जहां टाइगर अपनी हंटिंग स्ट्रेटेजी से शिकार को घुटने टेकने के लिए मजबूर कर देता है वहीं ब्लैक पैंथर अपने दमदार बाइट फोर्से शिकार को पल भर में मौत की नीन सुला देता है ऐसे में ये सवाल उटना लाजमी है कि अगर दोनों के बीच लड़ाई हो जाए तो जीत किसकी होगी कौन किस पर भारी पड़ेगा अगर आप भी ऐसा ही सोच रहे हैं तो हमारी ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है जहां हम आपको बताएंगे कि जब ये दोनों महादानाव आमने सामने होंगे तो जीत किसके पाले में होगी सबसे पहले बात करते हैं ब्लैक पैंथर की साथ हो दुनिया में काफी ऐसे लोग हैं जो ब्लैक पैंथर के बारे में कम ही जानते हैं लोगों का कहना है कि ये कुछ अलगी प्रजाती के जानवार हैं अगर आप भी ऐसा सोच रखते हैं तो आपको बता दें कि ब्लैक पैंथर कोई और नहीं बलकि काला चीता ही है यह तेंद्वे और जैगवार से मिलती जूलती एक प्रजाती है या फिर यूँ कहें कि एक ब्लैक पैंथर आमतोर पर एक लिवपर्ड या जैगवर को कहा जाता है और यह पैंथर की प्रजाती से ही बिलॉंग करते हैं साइंटिफिक तरीके से समझें तो पैंथर जानवरों की एक जाती का नाम है जिसे पैंथेरा कहते हैं सुनकर आपको हैरानी होगी कि शेर टाइगर जैगवार और लेवपर्ड सभी के सभी पैंथेरा जीनस से हैं ब मेललीन नामका यह पिगमेंट होता है जो हम इनसानों की त מरावा जैनौरों में भी पाया जाता है अगर कि शरीर में इस पिगमेंट की वेढंपरा हो जाती है तो इक स्पेंट में marketing मात्रा काफी जादा है इसलिए इसका रंघ काला होता है अगर हम शेर और टाइगर की बात करें तो इनका रंग साफ होता है क्योंकि इनमें अल्बिनिजम देखने को मिलता है आपको बता दें कि अल्बिनिजम मिनलिजम के एक दम अपोजिट है क्योंकि एक तरफ जहां मिनलिजम के कारण जानौरो का रंग डार्क होता है वहीं दूसरी तरफ अल्बिनिजम की वज़ से ही जानौरों की तुचा सफेद होती है अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ब्लैक पैंथर के शरीर पर भी जैगवार और लेवपर्ड की तरह पैटन बने होते हैं लेकिन अफसोस जादा मिलनिन की वज़े से ये नजर नहीं आते हैं इसलिए दूर से देखने पर ब्लैक पैंथर एकदम ब्लैक नजर आता है सुनकर हैरानी होगी कि एशिया और एफ्रिका में ब्लैक लियोपर्ड को ही ब्लैक पैंथर कहा जाता है इसके अलावा सेंट्रल और साउथ अमेरिका में ब्लैक जैगवार को ब्लैक पैंथर के नाम से पुकारा जाता है इस तरह हम ये मान सकते हैं कि ब्लैक पैंथर असल माइने में लियोपर्ड और जैगवार ही है अंतर के वल इतना है कि ब्लैक पेंथर की स्किन में मेनलिजम पिग्मिंट जादा होने के कारण इनके शरीर पर पैटर्न दिखाई नहीं देते हैं इसलिए इन्हें ब्लैक पेंथर के नाम से भी जाना जाता है इसलिए दोस्तों अब हम जैगवार और लियोपर्ड में से जो भी जादा पावरफुल है हम उसका कंपेरिजन टाइगर के साथ करेंगे आपको बता दें कि लियोपर्ड और जैगवार में से जैगवार जादा शक्तिशाली होते हैं सबसे पहले हम जैगवार और टाइगर की आपस में तुलना करेंगे एक मेल बैंगोल टाइगर 2.7 मीटर से लेकर 3.1 मीटर तक लंबा हो सकता है और इसमें इसकी पूँच भी शामिल है जबकि मादा बैंगोल टाइगर की लंबाई के अगर बात करें तो वो 2.4 मीटर से लेकर 2.6 मीटर तक लंबी होती है एक टाइगर का वजन 65 से 310 किलोग्राम तक हो सकता है वहीं साइबेरियन टाइगर की अगर बात करें तो ये बैंगोल टाइगर से आकार में बड़े होते हैं जो की दुनिया की सबसे बड़ी बिल्यों की परजाती से आते हैं मेल साइबेरियन टाइगर 3.3 मीटर तक लंबे होते हैं और इनमें इनकी 1 मीटर लंबी पूँच भी शामिल है वजन में ये 320 किलोग्राम तक वजनी हो सकते हैं ब्लैक जैगवार ब्लैक जैगवार के अगर बात करें तो इनकी लंबाई 1.8 मीटर तक होती है और इनमें इनकी पूँच भी शामिल है हैरानी की बात है कि इनकी पूँच सभी बड़ी बिल्यों में सबसे छोटी होती है वजन में ये जीव 115 किलोग्राम तक के होते हैं इस तरह शरीर के अकार के अधार पर एक टाइगर पैंथर से बड़ा होता है हंट अब बात करते हैं इनके शिकार की टाइगर के अगर बात करें तो ये काफी पेशिंस वाला शिकारी माना जाता है ये करीब 20-30 मिनट तक अपने शिकार पर पैनी नजर बना कर रखता है और फिर मौका देखते ही हमला कर देता है आपको बता दें कि सभी बड़ी बिल्यों के मुकाबले टाइगर के दांत काफी लंबे होते हैं इसके अलावा इसके पंजे बड़े और बहुती मजबूत होते हैं टाइगर पहले अपने शिकार को अपने मजबूत पंजों के जरिये लपक कर पकड़ लेता है और फिर अपने पैने दांतों को शिकार के शरीर में घुसा कर उसकी जान ले लेता है वहीं ब्लैक पैंथर अक्सर रात में शिकार करना जादा पसंद करते हैं क्योंकि रात का अंधेरा इन्हें दुश्मनों से बचने में मदद करता है और ये उस पर आराम से अटेक कर सकते हैं ये जानवर जालियों के पीछे चिप कर बैट जाता है और अपने शिकार का इंतजार करता है इसकी खासियत है कि ये बिना आहट किये बढ़े आराम से चल लेता है ये अपने शिकार को जरा भी बनक नहीं लगने देता और उसके नजदीक जाकर अटैक कर देता है कई बार ये जानवर पेड़ पर चड़ कर शिकार का इंतजार करता है और शिकार के करीब आते ही ये उस पर हमला पोल देता है ये शिकार की गरदन को पकड़ कर उसकी चान ले लेता है स्ट्रेंद ताकत के अगर बात करें तो टाइगर एक पावरफुल जानवर है के पैर आगे के पैरों के मुकाबले कुछ बड़े होते हैं और इनकी हेल्प से ये काफी हाई जंप लगा सकते हैं आंकडों के मुताबिक टाइगर का अब तक का सबसे हाई जंप 12 फिट रिकॉर्ड किया गया है इसके अलावा ये छलंग लगाने में इतने माहिर होते हैं कि लगभग 20 से 30 फिट की दूरी भी बड़े अराम से तै कर सकते हैं वहीं ब्लैक पैंथर या ब्लैक जैगवर के बाइट फोर्स को सुनकर आप चौक जाएंगे दरसल इनका बाइट फोर्स सभी बड़ी बिल्यों में सबसे अधिक है आपको बता दें कि 100 किलो के वजन वाला जैगवर लगभग 1350 PSI की फोर्स से काटने में सक्षम होता है दोस्तों ये बाइट फोर्स किसी भी शिकार को मारने के लिए काफी है पैंथर लगभग 10 फिट की उचाईता कूच सकता है साथ ही 20 फिट की दूरी तै कर सकता है इनके दोड़ने की स्पीड के अगर बात करें तो टाइगर 65 किलोमेटर प्रती घंटे की रफटार से दोड़ने में माहिर होता है जबकि एक ब्लैक पैंथर की रफटार 80 किलोमेटर प्रती घंटा होती है क्या आप जानते हैं कि जंगल में टाइगर की बरावरी कोई नहीं कर सकता लेकिन कई बार ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि जब इसे अपनी रक्षा करनी पड़ती है ऐसे में ये शिकार करने की टेकनीक से ही अपना बचाओ करता है वहीं ब्लैक पैंथर के मामले में ऐसा न अलावा ये अपने बचाओ करने के लिए अपनी तेज दोड़ने की कैपसिटी का बखू भी इस्तेमाल करते हैं फाइटिंग टेकनीक हाला कि ऐसा कमी देखने को मिला है जब एक टाइगर और ब्लैक पैंथर आमने सामने हो इसकी एहम वज़ा यह है कि टाइगर जहां दिन में शिकार करना पसंद करते हैं वहीं ब्लैक पैंथर काली रात के शिकारी होते हैं लेकिन ये भी मुमकिन है कि अगर ये दोनों आमने सामने आ जाएं तो जरूर फाइट करने लगेंगे सोचे वो नजारा कैसा होगा क्या टाइगर पैंथर पर भारी पड़ेगा या जिनके दम पर वो टाइगर को मात दे सकता है लेकिन इस बात में भी कोई दोराय नहीं है कि टाइगर पैंथर के मुकाबले जादा शक्तिशाली है ये अपने शरीर पर हुए दर्दनाक हमले को भी जेलने की हिम्मत रखता है कई बार ऐसा देखा गया है कि एक टाइगर पैंथर का बाइट फोर्स टाइगर के मुकाबले काफी जादा होता है लेकिन एक सच ये भी है कि पैंथर के दाथ टाइगर जितने लंबे और नुकिले नहीं होते हैं इसलिए अगर एक टाइगर और पैंथर के बीच फाइट होती है और पैंथर टाइगर को काट लेता है लेकिन अगर टाइगर पैंथर को काट लेता है तब पैंथर बूरी तरस से जकमी हो जाएगा ऐसे में खायल पैंथर पर टाइगर के लिए काबू पाना कोई बड़ी बात नहीं है टाइगर अपने मजबूत पंजों और ताकत से पैंथर पर हमला कर देगा और घायल पैंथर बचाओं में अटेक नहीं कर पाएगा आखिर में जीट टाइगर की होगी लेकिन ऐसे में ये भी ध्यान देने वाली बात है कि दोनों के बीच फाइट कब हो रही है दिन या रात में अगर ये लड़ाई दिन में होती है तो जीट टाइगर के पाले में जाएगी वहीं अगर फाइट रात के समय हो रही है तो इसका बड़ा फाइदा पैंथर को होगा क्योंकि रात में ये छिपकर टाइगर पर धावब बोल सकता है अगर भगवान ने चाहा तो पैंथर फाइट में टाइगर को चारो खाने चित भी कर सकता है दोस्तो इन सभी जानकारी के अधार पर हम ये कह सकते हैं कि 10 बार फाइट में से 9 बार जीट टाइगर की ही होगी पर एक बार जीट पैंथर की भी हो सकती है तो दोस्तों अब आपको भी यह conclusion समझ में आ गया होगा कि टाइगर और Black Panther में से कौन किस पर भारी पड़ेगा तो दोस्तों next topic आपको किन दो जानवरों के comparison पर चाहिए comment section में ज़रू बताइए और अगर इस वीडियो से आपको कुछ नया जानने या सीखने को मिले या फिर इंटरस्टिंग लगा तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक करके अपने friends और family में से जरूर शेयर करें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब करके बेल नोटिफिकेशन आइकन को आउन कर लीजे ताकि हमारे आने वाले वीडियो आप मिसना करें मिलते हैं फिर किसी वीडियो में नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए नमस्कार